बिहार का महापर्व Chhath Puja आज से शुरू हो गया है। यह आस्था का पर्व चार दिन तक मनाया जाता है। पहले दिन को नहाए खाए कहा जाता है। इस दिन से छठ पर्व की शुरुआत हो जाती है। इस दिन व्रती सुबह पवित्र नदी में स्नान करके नए वस्त्र धारण करती है और अपने मन और शरीर को स्वच्छ और शुद्ध करती है। नहाए खाए के दिन मुख्य तौर पर चने की दाल, कद्दू और लौकी और अरवा चावल का भात बनाया जाता है। इस सभी भोजन को बहुत ही पवित्रता से बनाया जाता है। नहाए खाए में बनने वाला कद्दू भात का प्रसाद शरीर और मन और आत्मा को शुद्ध कर देता है। कद्दू भात का आ जाए स्वाद, ठेकुआ के साथ करे संवाद। फल, खीर, नींबू और गन्ने लाए, जीवन का आनंद उठाएं। छठी मैया रखे आप सभी को प्रसन्न। बिहार का महापर्व Chhath Puja ये सिर्फ एक पर्व नहीं बल्कि बिहार का प्यार, मान, सम्मान और बिहार का गुरूर है। यह आस्था का पर्व है। पंचांग के अनुसार एक साल में दो बार महापर्व छठ मनाया जाता है। पहला चैत्र महीने में, जिसे चैती छठ कहा जाता है, ये छोटे पैमाने पर मनाया जाता है, यानी कुछ गिने चुने परिवार के लोग ही इसे मानते हैं। दूसरा कार्तिक महीने में मनाने जाने वाला छठ, ये सबसे बड़े स्तर पर धूमधाम से मनाया जाता है। भारत नहीं बल्कि देश विदेश से भी लोग Chhath Puja मनाने आते हैं। महापर्व पर लोग ट्रेन, बस, फ्लाइट से देश विदेश से सपरिवार अपने घर, अपने गांव लौटते हैं महापर्व छठ मनाने के लिए। नमस्कार, आप देख रहे हैं mahuakhabar और मैं रिया सिंह आपके साथ। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि Chhath Puja या तो कहे छठी मैया को क्यों इतना खास माना जाता है और Chhath Puja कितने दिन तक चलती है, कौन सा दिन क्या महत्व रखता है, ये सब जानेंगे। तो चलिए जानते हैं। Chhath Puja का पावन पर्व बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश और नेपाल में मनाया जाता है। ये सूर्य देवता को समर्पित एक चार दिवसीय व्रत है। Chhath Puja में सूर्य देवता को अर्घ दिया जाता है, अच्छे स्वास्थ्य के लिए प्रार्थना की जाती है। ये माना जाता है कि Chhath Puja की शुरुआत रानी कर्णवती ने किया था। मान्यता है कि ये देव को जीवनदाता माना जाता है और छठी मैया को संतान की देवी। इस पर्व के माध्यम से लोग प्रकृति के प्रति अपना आभार व्यक्त करते हैं। सूर्य, जल और वायु, इन तीनों चीजों की पूजा अर्चना करते हैं। छठ पूजा करने से स्वास्थ्य और समृद्धि की प्राप्ति होती है। Chhath Puja चार दिनों तक चलती है। पहला दिन नहाए खाए, दूसरा खरना, तीसरा दिन शाम का अर्घ और आखिरी दिन यानी संध्या अर्घ।
Chhath Puja के दूसरे दिन खरना मनाया जाता है। इस दिन सुबह से लेकर शाम तक उपवास करते हैं और शाम के समय भोजन करते हैं। इसे खरना कहा जाता है और शास्त्रों में खरना का मतलब शुद्धिकरण बताया गया है। इस दिन Chhath Puja का प्रसाद बनाने की परंपरा है। खरना का कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को मनाया जाता है। माना जाता है कि जो छठी मैया को पूजते हैं उनकी सभी मनोकामनाएं छठी माता पूरी करती हैं। खरना को लोहंडा भी कहा जाता है और खरना वाले दिन महिलाएं पूरे दिन व्रत रखती हैं, जो मन की शुद्धता के लिए किया जाता है। इस दिन छठी मैया के लिए प्रसाद तैयार किया जाता है। प्रसाद में शुद्धता का विशेष ध्यान रखा जाता है। खरना की शाम को गुड़ से बनी खीर का भोग लगाया जाता है। कुछ जगहों पर इस खीर को रसिया भी कहा जाता है। खास बात यह है कि माता का पूरा प्रसाद मिट्टी के चूल्हे पर तैयार किया जाता है। प्रसाद जब बन जाता है तो सबसे पहले व्रती को दिया जाता है। उसके बाद पूरे परिवार में प्रसाद बांटा जाता है और इस प्रसाद का आनंद लिया जाता है। इस दिन भगवान सूर्य की पूजा अर्चना की जाती है और व्रती छठी मैया के गीत गाती है। खरना में खीर के साथ दूध और चावल से तैयार किया पिट्ठा भी दिया जाता है, खिलाया जाता है। इसके साथ ही छठ का प्रमुख प्रसाद भी ठेकुआ तैयार किया जाता है। खरना वाले दिन व्रतीधारी मानसिक तौर पर निर्जला उपवास के लिए तैयार होती है और इसे पूरे व्रत में शुद्धता का बहुत महत्वपूर्ण है। शाम के समय खीर का प्रसाद ग्रहण करने के बाद से ही व्रती का लगभग 36 घंटे का निर्जला उपवास शुरू हो जाता है, जो कि चौथे दिन सुबह का अर्घ दे के समाप्त होता है। छठ महापर्व का दूसरा दिन, इसे खरना कहा जाता है। आप सब तो जानते ही होंगे। इस साल खरना 6 नवंबर बुधवार के दिन को है। खरना वाले दिन व्रती महिलाएं निर्जला उपवास रखती हैं। शाम के समय गुड़ की खीर को पकाया जाता है और उसे रोटी पर रखकर भगवान को अर्पित करने के बाद सभी लोगों में प्रसाद के रूप में बांटा जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि नहाए खाए क्या होता है। Chhath Puja के पहले दिन को नहाए खाए कहते हैं। इस दिन स्नान और भोजन करने का विधान होता है। पंचांग के अनुसार इस बार 5 नवंबर को नहाए खाए किया जाएगा। Chhath Puja का दूसरा दिन खरना होता है, तीसरा दिन शाम का अर्घ और चौथा दिन सुबह का अर्घ होता है। आज के इस वीडियो में इतना ही। देखते रहिए Mahuakhabar.